दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला प्रेल दोस्तो इस वीडियो में जानेंगे कील का बिजनिस कैसे सुरूप कर सकते हैं कील के बिजनिस के लिए कौन कौन से रजिस्ट्रेशन की जोरत होती है मसीन कहां से खरीग सकते हैं हमें रो मेट्रियल कहां से मिलेगा तैयार माल को कैसे बेश सकते हैं कितना मुनाफ़ा होगा य ये सारी जनकारी हमने वीडियो के जरी आपको देने के कोसिस करिए। इसलिए वीडियो को प्लीज पूरा देखिए गाई। वट अगर फिर भी आपको कोई सवाला धूरा रह जाता है तो आप हमसे कमेंट के जरी भी पोछ सकते। दूहिच टूंध इसética हो पियोग हर जगह किया जाता Killer का काम हो यह कोई कर भगर बनाना हो वह कोई कर्षा किया जाता है जब्पियोग किया किया जाता है धिसकत कर ना होने कारण इस जल्साय में निव्सटान किसमावनह बहुत कमी रहती हैं। लोह की कील बनाना एक अषग काम है साथी साथ भीमाण हमेशा वनी रहती है और जहां तक बात रॉव मिट्रीयल की है आपको रॉभ मेट्रीयल 30-32 कीलो के भाव से बजार में उपलब्द है भारत में दो जगल लोहे का बायर बना जाता है पहला है रायपूर 36 गड़ और दूसरा दुर्गापूर विस्ट बंगाल में वायर बनाया जाता है इसके अलवा देश के कोने कोने में इसके होल सेलर हैं लेकिन आप रेट्स की बात करें दुर्ग झालव झालव जाता है नाके कोने में वास्वरा जाता है o ज हो हuinely अभका भाई पारत में आपका घ्यों आप का रगल करखें दूसरा में गार्त में दुर्ग झाल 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 प्रजेक्ट रिपूर्ट बनमा के रोजगार इजने के ताथ लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यह सुबदा ऑनलाई और फ्री में कोई भी अपने बिजनेस का रजिस्टरेशन करवा सकता है। उसके साथ हमें गुड्स एयो सर्विस टेक्स रजिस्टरेशन यानि जीएस्टी का भी रजिस्टरेशन कराना होता है। जो हम किसी सीय की मदद से बड़ी असानी से करवा सकते हैं और अगर आप सहर में इस भी उसाय को सुरू करना चाहते हैं तो सौक एक्ट लाइसेंस की ज़रुत पड़ेगी और अगर आपका ग्राम पंचायत है तो आपके ब्लॉग या ग्राम पंचायत से एक नो अब्जेक्शन सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। दोस्तों जैसा हुम जानते हैं कि वायर के बनाने के लिए हमें तीन मसीन की जड्रवत पड़ती है वायर नेल्स मेफिकिंग मसीन और ग्रैंडर मसीन ज्रवायर के बिया जाता हाई और यहां मसीनौ के जलने मिदास के लिए चुक Whitden जाता है और जबॉत जाता है। सुरूद की प्राबलम नहीं आती है बट अगर कोई पार्ट्स खराब हो जाता है तो आप उसे कूरियर के जरीये भी मंगवा सकते हैं नेल्स पॉलिस मसीन के अंदर कील को डाला जाता है और इसके अंदर लकड़ी की भूसी का उपयोग कील को चमकाने के लिए किया जाता है यह एक असान तरीका है जिसे कीलो की बनावाट नहीं हो जाती है इस मसीन को मैनुल या आटोमेटिक रूप से उपयोग किया जा सकता है ग्रैंडर मसीन कील के उपरी छोड़ पर बने तेज़दार के दोनों सीरों से उसे बनाने का काम करता है हलाकि उसका उपयोग कमी होता है लेकिन कभी कभी जरूरी भी होता है दोस्तों हम त्यार माल को जूट के बोरे में पैक करवा कर बजार में सेल कर सकते हैं कीले नुकीली होती है इसलिए प्लास्टिक के बैक के फटने का डर रहता है हम चाहें तो एक किलो पांच किलो और दस किलो के पैकेट भी बना सकते हैं दोस्तों वायर नेल का बिजने सुरू करने के लिए टोटल खर्चा साथ से आठ लाग रुपे के आसपास आता है जिसमें आपकी चार से पांच लाग रुपे की मसीन की प्राइस होती है उसके बाद रौ मेटरियल, पैकिंग मेटरियल, लेवर कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और अन्य बाकी सारे खर्चे हैं चलिए अब इसके प्राफिट को समझते हैं इसमें टोटल प्रोडक्शन कोस्ट 32-35 रुपे के आसपास आता है रौ मेटरियल और बाकी खर्चे के साथ और ये तैयार माल बजार में 40-45 रुपे के हिसाब से बिखता है जिसमें हमारा 1 केजी में प्रॉफिट 13-15 रुपे के आसपास आ रहा है अगर हमारी मसीन एक दिन में 500 किलो से 600 किलो का प्रॉडक्शन करती है तो पूरे महिने में ये 500 के हिसाब से 15,000 किलो का प्रॉडक्शन करेगी जिसकी टोटल वैलू 6,75,000 के आसपास आएगी जिसमें प्रॉडक्शन कोस्ट और रौ मेटरियल 4,80,000 का है उसके अलावा पैकिंग कॉस्ट, ट्रांस्पोटेशन और बाकी खर्चे जब निकालने के बाद भी हमारा टोटल प्रॉफिट एक महीने का एक लासाता है दोस्तो सुरुवात में हमें थोड़ी मुस्किले हो सकती हैं अपने तयार माल को मार्केट में बेचने में और फिर उनसे ओर्डर लेना होगा या फिर हम डारेक्ट डिस्टिब्यूटर के जरिये भी अपने तयार माल को बजार में बेच सकते हैं जिसके अंदर काफी सारी दुकाने होती हैं या फिर दोस्तो हम ऑनलाइन भी अपने प्रॉड़क्त को बेच सकते हैं हम इंडिया मार्ट या दूसरी अन्य वेबसाइट पर रिजिश्टेशन कराके ओर्डर ले सकते हैं और अपने तयार माल को तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लास्ट देखने के लिए धन्य बात उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी और अगर आपका कोई सवाल यह सुजा हो तो आप हमें कॉमेंट के जरीए दे सकते वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सबस्क्राइब कर ले कि हमारी हर नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास